दोस्तों, आप भी विराट कोहली को रन चेस का किंग मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। भारत और पाकिस्तान के बीच खेले गए बेहद ही शानदार मुकाबले में टीम इंडिया ने बेहतरीन जीत दर्ज की है। इस मुकाबले का पूरा थ्रिलर आपको बताएंगे कि आखिरी आठ गेंदों पर किस प्रकार से टीम इंडिया ने 28 रन बनाकर मुकाबला जीता है। पूरा हाईलाइट आपको इस वीडियो में मिलेगा, तो दोस्तों बने रहें वीडियो के पूरे आखिर तक। और साथ ही आप भी टीम इंडिया की इस धमाकेदार जीत से खुश है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। और साथ ही साथ अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो दोस्तों, टीम इंडिया को जीत के लिए आखिर की आठ गेंदों पर 28 रनों की ज़रूरत थी और क्रीज पर थे विराट कोहली। फिर हुआ पूरी तरह से चमत्कार। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं पूरा हाईलाइट। तो दोस्तों, आखिरी आठ गेंदों का थ्रिलर तो हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं आज के इस मुकाबले की शुरुआत की, जहां पर टीम इंडिया के गेंदबाजों ने भी कमाल की गेंदबाजी की है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं इस मुकाबले की शुरुआत को। तो दोस्तों, आज के महामुकाबले की शुरुआत की हम बात करें यानी कि टॉस की, तो सिक्का उछाला रोहित शर्मा ने, गिरा भी उन्हीं के पक्ष में। रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया पाकिस्तान की टीम को और इसके बाद दोनों टीमें यहां पर नेशनल एंथम के लिए मैदान पर उतरी। वो लाजवाब दृश्य देखने को मिला जब रोहित शर्मा अपने इमोशन को रोक नहीं पाए थे। साथ ही रोहित के साथ 140 करोड़ हिंदुस्तानी भी। वहीं पर दोस्तों हम बात करें इस मुकाबले में पाकिस्तान की तरफ से पारी की शुरुआत करने उतरे रिजवान और बाबर आजम, लेकिन दोस्तों टीम इंडिया ने पहला ओवर काफ़ी शानदार डाला, जहां भुवनेश्वर कुमार ने कोई रन खर्च नहीं किया, यानी कि एक रन सिर्फ एक्स्ट्रा का, वो भी वाइड का आया। लेकिन इसके बाद दूसरे ओवर में बाबर आजम को पेविलियन भेजा टीम इंडिया की तरफ से अर्शदीप सिंह ने। गोल्डन डक पर आउट हुए बाबर आजम, शून्य रन बनाया एक गेंद पर और एलबीडब्ल्यू होकर पेविलियन लौटे। टीम इंडिया को बड़ी सफलता मिली। पाकिस्तान को पहला झटका एक रन के स्कोर पर ही लग गया था। वहीं पर दोस्तों इसके बाद पाकिस्तान के लिए अगले दो ओवर भी काफ़ी खराब रहे, जबकि चौथा ओवर डालने आए एक बार फिर अर्शदीप सिंह ने टीम इंडिया को दूसरी सफलता दिलाई। मोहम्मद रिजवान जो कि आज संघर्ष करते हुए नजर आ रहे थे, उनको पेविलियन भेजा। मोहम्मद रिजवान आज बारह गेंदों का सामना उन्होंने जरूर किया, लेकिन सिर्फ और सिर्फ चार रन बनाकर वो पेविलियन लौटे। उनके बल्ले से एक चौका देखने को मिला। भुवनेश्वर कुमार ने उनका कैच लिया और अर्शदीप सिंह ने उन्हें आउट किया, यानी कि भारतीय टीम को अब पंद्रह रनों पर दो सफलताएं मिल चुकी थी चार ओवर की समाप्ति के बाद, और भारतीय टीम पूरी तरह से पकड़ बना चुकी थी। लेकिन दोस्तों इसके बाद एक बेहतरीन साझेदारी हुई पाकिस्तान की तरफ से शान मसूद और इफ्तिखार अहमद के बीच। इस बार इस बीच दोस्तों भारतीय टीम की तरफ से पावर प्ले काफ़ी शानदार रहा, जहां पर सिर्फ छः ओवर में बत्तीस रन ही बना पाई पाकिस्तान की टीम। लेकिन दोस्तों पाकिस्तान के लिए बीच के ओवरों में कमाल का परफॉर्मेंस किया इफ्तिखार अहमद और शान मसूद ने। दोनों बल्लेबाजों के बीच बेहतरीन पार्टनरशिप हुई और इस पार्टनरशिप ने मुकाबले को थोड़ा पाकिस्तान की तरफ जरूर मोड़ा, यानी कि एक समय तक बिल्कुल बैकफुट पर चली गई पाकिस्तान की टीम दस ओवर के बाद वापसी करती हुई नजर आई।
इफ्तिकार अहमद ने पाकिस्तान की वापसी में सबसे बड़ा रोल निभाया, जब उन्होंने ग्यारहवें ओवर में रविचंद्रन अश्विन को एक बेहतरीन छक्का जमाया, जबकि दोस्तों बारहवें ओवर में उन्होंने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए अक्षर पटेल के एक ही ओवर में तीन बेहतरीन छक्के लगाए, जिसके चलते पाकिस्तान की टीम का स्कोर नब्बे रनों के पार हो गया बारह ओवर की समाप्ति के बाद। लेकिन दोस्तों तेरहवें ओवर में एक बार फिर टीम इंडिया की वापसी करवाई शानदार गेंदबाजी करते हुए मोहम्मद शमी ने। उन्होंने इफ्तिकार अहमद को एलबीडब्ल्यू आउट करके भारतीय टीम को तीसरी सफलता तेरहवें ओवर में इक्यानवे रनों के स्कोर पर दिला दी और इफ्तिकार अहमद शानदार बल्लेबाजी करते हुए चौंतीस गेंदों पर इक्यावन रनों की पारी खेलकर आउट हुए। उनके बल्ले से दो चौके और चार बेहतरीन छक्के देखने को मिले। लेकिन दोस्तों उनके आउट होने के बाद एक बार फिर पाकिस्तान की पारी लड़खड़ा गई। इसके बाद बल्लेबाजी करने उतरे शादाब खान छह गेंदों पर सिर्फ पाँच रन बना पाए, तो वहीं पर हैदर अली चार गेंदों पर सिर्फ दो रन बनाकर पेविलियन लौट गए। इन दोनों बल्लेबाजों को हार्दिक पंड्या ने एक ही ओवर में पेविलियन की राह दिखा दी, यानी कि दोस्तों चौदहवें ओवर में टीम इंडिया को दो सफलताएं मिली। इसके बाद दोस्तों पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद नवाज बल्लेबाजी करने आए, जिन्होंने दो बेहतरीन चौके लगाए, लेकिन एक बार फिर टीम इंडिया को सफलता दिलाई हार्दिक पंड्या ने। सोलहवां ओवर डालने आए हार्दिक पंड्या ने एक बार फिर शानदार गेंदबाजी करके दिखाई और विकेट कीपर दिनेश कार्तिक के हाथों मोहम्मद नवाज को कैच कराकर भारतीय टीम को एक और शानदार सफलता दिला दी। अब पाकिस्तान की टीम अपने 115 रनों पर 6 विकेट गंवा चुकी थी, लेकिन दोस्तों इसके बाद आसिफ अली बल्लेबाजी करने आए, जिनसे यहां पर बड़े अच्छे परफॉर्मेंस की उम्मीद जरूर रही होगी पाकिस्तान की टीम को, लेकिन आज के मुकाबले में आसिफ अली सिर्फ दो ही रन बना पाए और अर्शदीप सिंह की गेंद पर दिनेश कार्तिक को कैच थमा बैठे और भारतीय टीम को सातवीं सफलता मिली 120 रनों के स्कोर पर। लेकिन दोस्तों इसके बाद शाहीन शाह अफरीदी बल्लेबाजी करने आए, जिन्होंने शानदार बल्लेबाजी की यहाँ पर शान मसूद के साथ मिलकर और टीम के स्कोर को आगे बढ़ाना शुरू किया और यहाँ पर उनके बल्ले से बेहतरीन शॉट भी देखने को मिले। हम बात करें यहाँ पर शाहीन शाह अफरीदी की तो उन्होंने आठ गेंदों पर शानदार सोलह रनों की पारी खेली, लेकिन इसके बाद भुवनेश्वर कुमार ने उन्हें कॉटिन बोल्ड करके पेविलियन की राह दिखाई। जबकि दोस्तों पाकिस्तान की तरफ से अंत तक not out रहे मसूद ने बयालीस गेंदों पर बावन रनों की पारी खेली, जिसके चलते पाकिस्तान की टीम ने निर्धारित बीस ओवर में एक सौ उनसठ रन बनाए आठ विकेट के नुकसान पर। टीम इंडिया की तरफ से अर्शदीप सिंह और हार्दिक पंड्या को तीन तीन सफलताएं मिली, जबकि भुवनेश्वर कुमार और मोहम्मद शमी ने एक एक विकेट लिया। अब भारतीय टीम के सामने टारगेट था 160 रनों का, जिसका पीछा करने उतरी टीम इंडिया की तरफ से पारी की शुरुआत करने उतरे भारतीय टीम की तरफ से दो विस्फोटक बल्लेबाज टीम के कप्तान और उपकप्तान के एल राहुल और रोहित शर्मा। लेकिन दोस्तों आज के मुकाबले में टीम इंडिया की शुरुआत बेहद ही खराब रही। पहले भारतीय टीम ने उपकप्तान के एल राहुल के रूप में पहला विकेट गंवाया, जो कि आठ गेंदों पर सिर्फ चार रन बनाकर पेविलियन लौटे। इसके बाद रोहित शर्मा भी सात गेंदों पर सिर्फ चार ही रन बना पाए और टीम इंडिया ने चौथे ओवर में ही दस रनों पर अपने दो महत्वपूर्ण विकेट गंवा दिए।
इसके बाद यहाँ पर सूर्य कुमार यादव से टीम इंडिया को बेहतरीन परफॉर्मेंस की उम्मीद थी, लेकिन दोस्तों सूर्य का बल्ला आज उतना नहीं चला और वो भी ज़्यादा कुछ खास नहीं कर पाए। दस गेंदों पर पंद्रह रन बनाकर हारिस रऊफ का शिकार बने और टीम इंडिया ने अपने महत्वपूर्ण तीन विकेट छब्बीस रनों पर गंवा दिए थे। इसके बाद अक्षर पटेल और विराट कोहली के बीच मिसअंडरस्टैंडिंग हुई और दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से भारतीय टीम को अक्षर पटेल का विकेट रन आउट के रूप में गंवाना पड़ा और भारतीय टीम ने सातवें ओवर की पहली गेंद पर इकतीस रनों तक अपने चार महत्वपूर्ण प्लेयर गंवा दिए थे और भारतीय टीम की शुरुआत भी इतनी अच्छी नहीं थी कि यहाँ पर टीम इंडिया संभल कर बल्लेबाजी करे और इस लक्ष्य तक पहुँचे। लेकिन दोस्तों ये कारनामा टीम इंडिया के लिए हार्दिक पंड्या और विराट कोहली ने करके दिखाया। विराट कोहली जो आज काफ़ी संभल कर खेले, उन्होंने कमाल की बल्लेबाजी की तो वहीं पर उनका बेहतरीन साथ हार्दिक पंड्या ने दिया। टीम इंडिया ने 10 ओवर तक ज़्यादा कुछ खास नहीं करते हुए सिर्फ छियालीस रन ही बनाए थे। लेकिन दोस्तों टीम इंडिया के लिए इसके बाद हार्दिक पंड्या का बारहवें ओवर में रौद्र रूप देखने को मिला, जहां पर उन्होंने शानदार बल्लेबाजी करते हुए दो बेहतरीन छक्के जमाए। तो वहीं पर इसी ओवर में विराट कोहली ने भी शानदार छक्का लगाया, यानी कि एक ही ओवर में तीन छक्के जमाकर इन दोनों बल्लेबाजों ने पचास रनों की पार्टनरशिप पूरी कर ली थी चालीस गेंदों पर। विराट कोहली तो इसके बाद रुके ही नहीं, उन्होंने कमाल की बल्लेबाजी करनी शुरू कर दी। हम बात करें विराट कोहली और हार्दिक पांड्या के बीच हुई पार्टनरशिप की, तो दोस्तों इस पार्टनरशिप ने भारतीय टीम के लिए दस ओवर में जहां एक समय तक छियालीस रन थे टीम इंडिया के, लेकिन अगले चार ओवर में ही मुकाबले को पूरी तरह से पलट दिया, क्योंकि टीम इंडिया ने पंद्रह ओवर में सौ रनों का आंकड़ा छू लिया था। लेकिन दोस्तों अब हम आते हैं एक बार फिर थ्रिलर पर, जब टीम इंडिया को जरूरत थी आखिरी तीन ओवर में अड़तालीस रनों की और यहाँ पर ओवर डालने आए थे शाहीन शाह अफरीदी, जो कि काफ़ी शानदार गेंदबाज माने जाते हैं पाकिस्तान के। लेकिन दोस्तों इस ओवर की पहली गेंद पर विराट कोहली ने शानदार चौका जड़कर अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। इसके बाद उन्होंने अगली गेंद वाइड डाल दी, तो वहीं पर दूसरी गेंद पर शाहीन शाह अफरीदी के दो रन लिए, जबकि दोस्तों तीसरी गेंद पर चौका, चौथी गेंद पर एक और पांचवी गेंद पर हार्दिक पांड्या ने भी एक रन लिया। इसके बाद शाहीन शाह अफरीदी की आखिरी गेंद पर शानदार चौका लगाकर इस ओवर में शानदार बल्लेबाजी करते हुए सत्रह रन बटोरे टीम इंडिया ने। लेकिन दोस्तों अभी भी थ्रिलर बाकी था, जब टीम इंडिया को जरूरत थी आखिरी आठ गेंदों पर अट्ठाईस रनों की। हारिस रऊफ की पांचवी और छठी गेंद पर विराट कोहली के द्वारा लगाए हुए दो छक्कों ने इस मुकाबले को पूरी तरह से पलट दिया। जबकि दोस्तों अब आखिरी छह गेंदों पर टीम इंडिया को सोलह रनों की जरूरत थी, तभी मोहम्मद नवाज की गेंद पर हार्दिक पंड्या एक बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में अपना विकेट गंवा बैठे और बाबर आजम ने उनका बेहतरीन कैच पकड़ा और टीम इंडिया को बड़ा झटका लगा। अब पांच गेंदों पर सोलह रनों की जरूरत थी भारतीय टीम को। क्रीज पर आए थे नए बल्लेबाज दिनेश कार्तिक। उन्होंने मोहम्मद नवाज की दूसरी गेंद पर एक रन लेकर विराट कोहली को स्ट्राइक दिया। इसके बाद विराट कोहली ने एक शानदार शॉट खेल के ड्राइव के जरिए दो रन बटोरे। अब टीम इंडिया को आखिरी तीन गेंदों पर तेरह रनों की जरूरत थी, तभी यहां पर मोहम्मद नवाज की गेंद पर विराट कोहली ने शानदार छक्का जमाया और ये गेंद नो बॉल थी। हालांकि अंपायर के नो बॉल देने के बाद पाकिस्तान के प्लेयरों ने उनसे बहस जरूर की थी, लेकिन नो बॉल उनका फैसला था।
अब टीम इंडिया को ज़रूरत थी आखिर की तीन गेंदों पर सात रनों की, तभी यहाँ पर फ्री हिट को वाइड डाल दिया। लेकिन दोस्तों इसके बाद फ्री हिट गेंद डाली, उस पर विराट कोहली बोल्ड हो गए। लेकिन टीम इंडिया की किस्मत अच्छी थी कि वो वाइड जहाँ स्टंप पर लगकर गेंद विकेट के पीछे चली गई और जहाँ पर दौड़कर शानदार तीन रन पूरे कर लिए टीम इंडिया के बल्लेबाजों ने। और अब भारतीय टीम को जीत के लिए आखिर की दो गेंदों पर दो रनों की जरूरत थी, लेकिन तभी दोस्तों यहाँ पर दिनेश कार्तिक गलती कर बैठे और वो रन आउट हो गए। अब भारतीय टीम को आखिर की एक गेंद पर दो रनों की जरूरत थी, लेकिन यहाँ पर मोहम्मद नवाज गलती कर बैठे क्योंकि नए बल्लेबाज रविचंद्रन अश्विन थे। लेकिन यहाँ पर दिनेश कार्तिक के विकेट के बाद ऐसा लग रहा था कि टीम इंडिया इस मुकाबले को हार सकती है क्योंकि नए बल्लेबाज यहाँ पर गलती कर सकते हैं, लेकिन तभी रविचंद्रन अश्विन के सामने मोहम्मद नवाज ने वाइड गेंद डाल दी और भारतीय टीम को अब आखिर की गेंद पर सिर्फ एक रन की ही जरूरत थी और ये कारनामा भी रविचंद्रन अश्विन ने पूरा करके दिखाया और आखिरी गेंद पर शानदार शॉट खेलते हुए उन्होंने एक रन बटोर लिया और भारतीय टीम ने इस मुकाबले को चार विकेट से जीत लिया। विराट कोहली की तूफानी बल्लेबाजी, हार्दिक पांड्या के बेहतरीन साथ के चलते टीम इंडिया ने इस मुकाबले को अपने नाम किया है। विराट कोहली ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए तिरपन गेंदों पर बयासी रनों की पारी खेली, जिसमें छह चौके और चार बेहतरीन छक्के शामिल थे। तो दोस्तों आपके हिसाब से टीम इंडिया की जीत का हीरो आज के मुकाबले में कौन रहे हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही विराट कोहली को आप दस में से कितने अंक देंगे यह भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए, और अगर यहाँ तक आ ही गए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।